हाँ जी दोस्तों, क्या हालचाल? तो मेरा नाम सीए पवन करमेले और मैं फाइनेंशियल मैनेजमेंट की क्लास लेने वाला हूँ, CS executive. FINANCIAL MANAGEMENT नया सब्जेक्ट है। सीए इंटर जिन्होंने सीए किया होगा ना उन लोगों, और जो CS EXECUTIVE कर रहे हैं उन लोगों के लिए तो एफएम कुछ भी नहीं, एफएम बोलते हैं एफएम। तो FINANCIAL MANAGEMENT सेकंड ग्रुप में है और सर कितने नंबर का है? तो टोटल मिलाकर एफएम और एसएम 100 नंबर का पेपर है। 100 नंबर में से 60 नंबर आपका एफएम में है और 40 मार्क्स का आपका एसएम में है। तो सर ये FINANCIAL MANAGEMENT होता क्या है ये समझा दो। बिल्कुल यही समझाऊँगा मैं FINANCIAL MANAGEMENT। पर पहले एक काम करते, लिखते हुए समझाऊं तो ज़्यादा मजा आएगा। तो लिखते हैं, लिखोगे मेरे साथ साथ चैप्टर का नाम FINANCIAL MANAGEMENT, चैप्टर नहीं सब्जेक्ट। कितने मार्क्स का है? 60 मार्क्स। ठीक। तो अब जो मैं बात करूँगा ना बेटे, मैं ये बात करूँगा कि FINANCIAL MANAGEMENT में आखिर क्या करने वाले, क्या ये जो आप सब्जेक्ट से टैक्स पढ़ते हैं तो क्या टैक्स का यूज आपके प्रैक्टिकल लाइफ में है? हाँ जी है। अकाउंटिंग पढ़ते तो अकाउंटिंग का भी यूज है, कंपनी लॉ का भी यूज है। तो क्या FINANCIAL MANAGEMENT का भी आपके प्रैक्टिकल लाइफ में यूज होने वाला है? हाँ होने वाला है। सर इसमें होता क्या कि जैसे हम पढ़ लिया FINANCIAL MANAGEMENT तो हम लोगों को करना क्या पड़ता है एग्जैक्टली? अब मैं आपसे कुछ सवाल पूछ रहा हूँ, आराम आराम से जवाब देना और आपको समझ में आ जाएगा कि FINANCIAL MANAGEMENT का यूज क्या कैसे होने वाला है। ठीक है, चलो जी एक सिंपल सा क्वेश्चन पूछ रहा हूँ। मान लो, मान लो सिंपल सा क्वेश्चन है, काम का है। मान लो बेटे आपको पैसों की जरूरत है, पैसा फंड, और आपको 1 लाख रुपए की ज़रूरत है और आपके पास 2 बैंक है। आप बैंक से लोन लेना चाहते हैं तो बैंक से लोन लेना चाहते हैं तो आपके पास 2 बैंक है, बैंक ए बैंक बी। कितने रुपए की ज़रूरत है आपको? 1 लाख रुपए की। बैंक ए के पास गए और बैंक ए से पूछा कि बताओ आप मुझे पैसे कितने परसेंट पे उधार दोगे, तो बैंक ए ने कहा 10%। इट मीन्स अगर आपको पैसे चाहिए बैंक ए में जाइए, 10% पे आप पैसे उधार लीजिए, बात खत्म। बैंक बी के पास गए और बैंक बी से बोले कि मुझे पैसे चाहिए, मुझे कैपिटल चाहिए, कैपिटल, तो बताओ उसका कॉस्ट कितना पड़ेगा, तो ये बोलता है 8%। बेटे बेटे अब थोड़ा सा टेक्निकल लैंग्वेज यूज कर रहा हूँ।
मुझे किस चीज़ की ज़रूरत है? मुझे पैसों की ज़रूरत है। पैसों को मैं क्या बोल सकता हूँ? कैपिटल। मुझे कैपिटल की ज़रूरत है, तो कैपिटल का अरेंजमेंट कहाँ से किया जाए? सर ये पार्टनरशिप वाला कैपिटल है क्या बेटे? हाँ, पर उसमें ऑनर कैपिटल लगाते थे। यहाँ कैपिटल का मतलब क्या होगा वो मैं आराम से डिस्कस करूंगा। आप इक्विटी शेयर होल्डर से पैसे ले सकते हो, वो भी कैपिटल है, प्रेफरेंस शेयर होल्डर, सब कैपिटल। आपको कैपिटल की ज़रूरत है, आपको पैसों की ज़रूरत है। बताओ आप किस बैंक से पैसे उधार लोगे? सर ये तो बच्चा भी बता देगा कितना रुपए किस बैंक से। सर बैंक बी से। इसमें कोई समझने वाली बात क्या है? बैंक बी से उधार लेंगे, बात खत्म। बिल्कुल सही। It means capital का कॉस्ट, जो आप कैपिटल उठा रहे हो उसका कॉस्ट यहाँ कितना है? टेन परसेंट, और यहाँ कितना है? एट परसेंट। तो बताओ आप कौन सी बैंक से कैपिटल का अरेंजमेंट कहाँ से करोगे? जहाँ कैपिटल का कॉस्ट जो है वो कम आता है वहीं से अरेंजमेंट करोगे। This is cost of capital. ये क्या चीज़ है? Cost of capital. ये क्या चीज़ है? Cost of capital. लेकिन एक बात है, काश इतना इजी। सर फिर एक बात बताऊं, ये तो बच्चा भी बता देगा, इसके लिए इतना बड़ा चैप्टर है, चैप्टर है तो पढ़ने के इसमें एफएम में क्या है बेटे। और एक बात समझो, जब मैं बैंक ए के पास गया, मैंने कहा बैंक बैंक कितना रुपए? बोले एक लाख रुपए आप उधार ले लीजिए, पूरा की पूरा आपको एक लाख रुपए मिल जाएगा। मैंने कहा बहुत अच्छी बात है। मैंने कहा मैं आपके पास से लूँ क्यों उधार, मैं बैंक बी जाता हूँ। मैं बैंक बी के पास गया, मैंने कहा सुनो आठ परसेंट, वाह। बोले सुनो आठ परसेंट पे मिलेगा तो, पर हमारी बैंक बी का मैनेजर बोल रहा है हमारी पॉलिसी ये है कि पूरा एक लाख रुपए नहीं मिलेगा, प्रोसेसिंग फीस नाम सुना है? बोले प्रोसेसिंग फीस काट कर आपको पैसा मिलेगा और आपको नाइन्टी टू थाउजेंड ही मिलेगा। इंटरेस्ट तो आपको एक लाख पे ही देना पड़ेगा, पर प्रोसेसिंग फीस आठ हज़ार कटा और आप नाइन्टी टू थाउजेंड घर ले जाइए। अब मुश्किल क्वेश्चन, अब बताओ कौन सी बैंक से? सर ये तो बड़ा मुश्किल है। बिल्कुल सही बेटे, ऐसी बहुत सारी सिचुएशन आएगी जिसमें आपको ये डिसाइड करना पड़ेगा कि कहाँ से पैसा उठाना है। सिर्फ क्या रेट को देखकर डिसाइड कर सकते हो? नहीं, रेट के अलावा भी आपको बहुत सारे फैक्टर देखने पड़ेंगे। एक बात बताऊं, आप किसी कंपनी में सीएस बन गए और आपसे पूछा जा रहा है कंपनी के डायरेक्टर कि यार पैसों की ज़रूरत है, पैसों का अरेंजमेंट करना है, तो पैसे के अरेंजमेंट कहाँ से किया जा सकता है? बताओ कोई कंपनी पैसों का अरेंजमेंट कहाँ से कर सकती है? सर या तो इक्विटी शेयर से पैसे ले लेंगे, बिल्कुल सही। सर डिबेंचर से भी तो पैसे ले सकते हैं, बिल्कुल सही। बैंक से भी पैसे ले सकते हैं, प्रेफरेंस शेयर होल्डर। तो इन सब का कॉस्ट कैलकुलेट करना पड़ेगा, this is cost of capital. और जहां सस्ते में काम हो जाएगा वहां से हम पैसों का अरेंजमेंट कर लेंगे। तो हमें इसके अंदर FINANCIAL MANAGEMENT के अंदर एक टॉपिक पढ़ना है और उस चैप्टर का नाम है कॉस्ट ऑफ कैपिटल। मैं ओवरव्यू दे रहा हूं बेटे अभी, क्या नाम है? Cost of capital. First मेरे साथ साथ लिख लेना ये कॉस्ट ऑफ कैपिटल। ठीक है सर। इसके अलावा तो FINANCIAL MANAGEMENT में पहला काम हमारा ये है कि हमें ये डिसाइड करना है कि पैसों का अरेंजमेंट कहाँ से करना है। इसके लिए एक चैप्टर पढ़ना पड़ेगा और उस चैप्टर का नाम क्या है, कॉस्ट ऑफ कैपिटल। ठीक है सर, इसके बाद और समझाइए। अब सुनो, हो गया पैसों का अरेंजमेंट, ठीक है। अब एक बात बताऊं, मान लो आपको बिल्कुल ध्यान से मानो, मान लो किसी बिजनेस में पैसा लगाना है, बिजनेस में पैसे तो चाहिए बिल्कुल, और आपके पास दो अल्टरनेटिव है। या तो आप डिबेंचर होल्डर से पैसे, डिबेंचर होल्डर समझते हो ना, जिनको इंटरेस्ट देना पड़ता है, या तो इक्विटी शेयर होल्डर से पैसे। आप किससे पैसे लेना चाहोगे, डिबेंचर होल्डर या इक्विटी शेयर होल्डर? बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है, प्रेफरेंस शेयर वगैरह बाद में। सर इक्विटी शेयर होल्डर से अगर हम पैसे लेते, कंपनी को पैसों की ज़रूरत है, क्यों ज़रूरत है? कंपनी ये पैसे कहीं और किसी बड़े प्रोजेक्ट में लगाना चाहती है, तो पैसों का अरेंजमेंट कहाँ से हो सकता है? सर इक्विटी शेयर होल्डर से पैसे अगर हम उठाते हैं तो हमको उन लोगों को तो डिविडेंड देना पड़ेगा, जितना भी कमाएंगे सब उन्हीं का तो है। और सुनो, नहीं भी कमाए तो टेंशन नहीं है। It means equity share holder को कोई टेंशन नहीं है, कमाएंगे तो बांट देंगे, नहीं कमाएंगे तो नहीं बांटेंगे। अच्छा, दूसरा, अगर हम डिबेंचर होल्डर से पैसे लेते हैं तो सर अगर डिबेंचर होल्डर से पैसे लेते हुए तो इंटरेस्ट देना पड़ेगा, बिल्कुल सही। तो कमाओ चाहे मत कमाओ, क्या इंटरेस्ट देना ही पड़ेगा? हाँ भाई हाँ। सोच के बताना ज़्यादा अच्छा क्या है, पैसों का अरेंजमेंट कहाँ से किया जाए, इक्विटी शेयर होल्डर से किया जाए या डिबेंचर से किया जाए? इक्विटी शेयर होल्डर को डिविडेंड देना पड़ेगा, इक्विटी शेयर होल्डर को तो कमाएंगे तो देंगे, नहीं कमाएंगे नहीं देंगे, और डिबेंचर होल्डर को तो देना पड़ेगा। सर इक्विटी शेयर होल्डर अच्छे, टेंशन ही नहीं है, कमाएंगे तो ले जाओ, नहीं कमाएंगे तो नहीं देंगे, पर डिबेंचर होल्डर को तो इंटरेस्ट देना ही पड़ेगा। ठीक है, अब सुनना ध्यान से बेटे, बड़ी इंपॉर्टेंट बात है मैं जो बोलने जा रहा हूं। अगर मैं कहता हूं डिबेंचर होल्डर को टोटल मिलाकर हमको पचास हजार रुपया इंटरेस्ट देना, अगर मैं डिबेंचर होल्डर से पैसे उठाता हूं तो कितना इंटरेस्ट देना है? पचास हजार। अगर मैं दस लाख रुपए कमाया तो इंटरेस्ट कितना देना पड़ेगा? सिर्फ पचास हजार। बचा हुआ इक्विटी शेयर होल्डर बांट लेंगे। अगर हम दस लाख ना कमाकर हम बीस लाख रुपए कमाए तो भी इंटरेस्ट कितना देना पड़ेगा? सिर्फ पचास हजार। और बचा हुआ पैसा इक्विटी शेयर होल्डर बांट लेंगे।
अगर मैं 50 लाख कमाता हूं तो भी इंटरेस्ट कितना देना पड़ेगा, सिर्फ 50,000। इसका मतलब ये हुआ कि यार बेकार में आप ज़्यादा, अगर मैं इक्विटी शेयर होल्डर से पैसे लेता हूं ना तो वो पैसा जो मैं 50 लाख कमाऊंगा या 40, वो तो सब लोगों में बढ़ जाएगा। लेकिन अगर मैं डिबेंचर होल्डर से पैसा लेता हूं तो सिर्फ और सिर्फ इंटरेस्ट ही देना पड़ेगा। ज़्यादा कमाऊंगा इंटरेस्ट तो 50,000 ही देना है, बचा हुआ तो हम बांट लेंगे, हमारा हुआ तो क्या अच्छा है, डिबेंचर अच्छा, क्योंकि डिबेंचर को इंटरेस्ट ही तो देना है, 50,000 ही दो, खूब कमाओ सिर्फ 50,000 ही दो। सर ये भी बात सही है। अगर मैं कहता हूँ सर समझ में नहीं आ रहा, डिबेंचर अच्छे, डेट अच्छे कि इक्विटी अच्छे? बस बेटे बस, अगर आप ज़्यादा कमाने वाले हो, आपको लग रहा कि आप खूब कमा सकते हो, तो भाई क्यों लोगों को अपने साथ में मिला रहे हो, सिर्फ डेट से पैसे लो और इंटरेस्ट दो और बचा हुआ कमा लो। पर अगर आप ज़्यादा नहीं कमाने वाले हो, आपको ऐसा लगता है कि उतना नहीं कमा पाएंगे, लॉस भी हो सकता है, रिस्क है, तो फिर इक्विटी शेयर। तो बेटे यही कुछ समझना है हम लोगों को, और इसके लिए एक चैप्टर पढ़ना पड़ेगा, और उस चैप्टर का नाम है कैपिटल स्ट्रक्चर। कैपिटल स्ट्रक्चर में हम ये डिसाइड करेंगे कि हमारा जो कैपिटल लेने का तरीका है उसमें डेट वाले का पैसा रखना है कि इक्विटी का ले रखना है, कि थोड़ा सा डेट, थोड़ा सा इक्विटी, थोड़े से प्रेफरेंस शेयर, स्ट्रक्चर किस तरह से बनाना है। हमारा जो कैपिटल है, जो पैसा लेने वाले हो, वो एक ही से क्यों लो, अलग-अलग तरह से भी तो मैनेज कर सकते हैं। यस, हालांकि वहाँ डिटेल में पढ़ेंगे, हम ओवरव्यू समझ रहा है। तो उस चैप्टर का नाम क्या रहेगा, कैपिटल स्ट्रक्चर। कैपिटल स्ट्रक्चर, ठीक है। तो ये दो चैप्टर के विषय में मैंने थोड़ा सा समझाया आपको। पहले ये समझाया कि पैसों का अरेंजमेंट कहाँ से करो, दूसरा मैंने ये समझाया कि पैसों का अरेंजमेंट तो करो, पर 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 ये डिसाइड करो कि डेट से ले, इक्विटी से ले, दोनों का कॉम्बिनेशन, ये सब कुछ। यहाँ तक बात समझ में आती है जी सर। अब तीसरा चैप्टर, एक बात सोच के बताना, रिस्क का मतलब समझते हो, बिल्कुल ध्यान से, थोड़ा सा टेक्निकल है। सर क्या चीज़, रिस्क का मतलब हम समझ नहीं पा रहे। अगर मैं कहता हूं कि सर आप लोगों को, आप लोगों को किसी बिजनेस में पैसा लगाना है, किसी बिजनेस में पैसा लगाना है, एक बिजनेस ऐसा है जैसे बात कर लेते हैं, बिजनेस की बात कर लेते हैं, एक बिजनेस ऐसा है जो कार बनाता, कार मैन्युफैक्चरिंग करता है, और एक बिजनेस जो ऐसा है जो एफएमसीजी, जो डेली यूज के जो किराना वगैरह प्रोविजन वगैरह सामान है ना, साबुन वगैरह, आपका गेहूं चावल वगैरह, इस सब का बिजनेस करते हैं। कौन से बिजनेस में पैसा, एफएमसीजी बोल दूं चलेगा, कार वाले बिजनेस में पैसा लगाओगे कि एफएमसीजी में पैसा लगाओगे? कार छोड़ो, रियल एस्टेट, रियल एस्टेट अच्छा, रियल एस्टेट में पैसा लगाओगे कि एफएमसीजी में पैसा लगाओगे? सर रियल एस्टेट में, रियल एस्टेट में याद रखना खूब प्रॉफिट है, अगर बिका तो बहुत सारा प्रॉफिट है, और एफएमसीजी में बहुत नॉमिनल प्रॉफिट होता है। बताओ कहाँ पैसा लगाओगे?
सर ये तो रिस्क है, बताओ कहाँ रिस्क है? रियल एस्टेट में लगाओगे रिस्क है, दिख रहा है ना आपको रिस्क, पता नहीं बिकेगा नहीं बिकेगा, हो सकता है कि रेसेशन आ जाए, जो अभी चल रहा है, जो हालात चल रहा है, हो सकता है रेसेशन आ जाए, हम बर्बाद हो जाए, लेकिन अगर चल गया तो खूब कमाओगे। जबकि एफएमसीजी चलेगा ही चलेगा। बताओ रिस्क किस में ज़्यादा है? रिस्क है रियल एस्टेट मैं बहुत सारी चीज़ें बनाऊंगा, ऑपरेटिंग रिस्क वगैरह, ये बहुत सारा, अभी यहाँ समझाना थोड़ा सा मुश्किल होगा क्योंकि मैं अभी चैप्टर का ही नाम लिखा रहा हूँ। इसको बोला जाता है लेवरेज। हमें ये लेवरेज का मतलब क्या होता है? रिस्क। हमें ये देखना होता है कि किस बिजनेस में ज़्यादा रिस्क है, किस बिजनेस में कम रिस्क है, और उस रिस्क का कैलकुलेशन भी किया जा सकता है। और उसके लिए डिटेल में एक चैप्टर पढ़ेंगे जिसका नाम होगा लेवरेज। लेवरेज। आगे चलते हैं, एक बेहतरीन चैप्टर है और इतना बड़ा चैप्टर है, बिल्कुल मजा आ जाएगा वो पढ़ने में, और उसका नाम है कैपिटल बजटिंग। समझा रहा हूं, ये आपकी कंपनी, ठीक है सर। अब आपकी कंपनी को इन्वेस्ट करना है एक लाख रुपए, और दो प्रोजेक्ट है, प्रोजेक्ट ए और प्रोजेक्ट बी। आप एक लाख रुपए प्रोजेक्ट ए में भी लगा सकते हो, आप एक लाख रुपए प्रोजेक्ट बी में भी लगा सकते हो। अगर मैं प्रोजेक्ट ए में लगाता हूं तो मेरा अनुमान है, अनुमान अनुमान ये है कि हर साल पच्चीस पच्चीस हजार रुपए कमाऊंगा, पच्चीस हजार पर एनम, कितने साल तक? पाँच साल तक। और प्रोजेक्ट बी में पैसा लगाता हूं तो हर साल कमाऊंगा चालीस हजार रुपये पर एनम, कितने साल तक? पाँच साल तक। बताइए किस प्रोजेक्ट में पैसा लगाना चाहिए? कितना पैसा लगाना? सिर्फ एक लाख रुपए है और दोनों में से किसी एक प्रोजेक्ट को एक्सेप्ट करना है। तो सोच के बताओ किस प्रोजेक्ट में हमको पैसा लगाना चाहिए। <clears throat> Sir ये तो बच्चा भी बता देगा इसमें है क्या। प्रोजेक्ट बी में पैसा लगाएंगे ना, क्योंकि ज़्यादा मिलेगा चालीस पर। सर पहले ये बताओ कि आपको पता कैसे लगा कि चालीस सर? क्या किसी भी चीज़ का अनुमान लगाया जा सकता है? हाँ। क्या हमको ये पता कि भविष्य में क्या होने वाला? हाँ भाई हाँ। सर विश्वास नहीं हो रहा, ऐसे कैसे पता लगा? बेटे लगा सकते, यही तो मैं समझाऊंगा। ये सारी अभी मैं बहुत सारी बातें नहीं कर सकता कि कैसे पता लगेगा। जब मैं आपको बोलूँगा ना कि हाँ यार ऐसे, और आप खुद बोलोगे हाँ सर ये तो हमको पहले ही पता था, बस। खैर वो तो जब चैप्टर पढ़ेंगे तब बात करेंगे। सर प्रोजेक्ट बी में पैसा लगाना चाहिए, it means क्या आप लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट कर रहे हैं? यस। क्या आपके पास जो कैपिटल है उसको कहीं इन्वेस्ट करना चाहते हैं? हाँ। और उसको इन्वेस्ट कहाँ करना है और कौन सा प्रोजेक्ट करना है, इसके लिए एक चैप्टर पढ़ना पड़ेगा जिसका नाम है कैपिटल बजटिंग। कैपिटल बजटिंग लिख लो। सर क्या बताओ ना इसको कैसे, ये तो कोई भी बता देगा। अभी बेटे बहुत सारी बातें अभी समझाने का मतलब नहीं, बस नाम दे रहा हूं मैं आपको। कैपिटल बजटिंग, एक इंडेक्स बना दूं कुछ समझाते हुए बस, और कैपिटल बजटिंग, ठीक है, ओके सर, यहां तक बात समझ में। इट मीन्स टोटल मिलाकर मैं आपको कितने चैप्टर दे दिया, चार चैप्टर। कॉस्ट ऑफ कैपिटल का मतलब हमें पैसों का अरेंजमेंट कहां से करना है, कैपिटल स्ट्रक्चर का मतलब पैसों का अरेंजमेंट करना तो है, पर डेट या इक्विटी या डेट और इक्विटी दोनों मिलाए कि डेट इक्विटी प्रेफरेंस शेयर तीनों को मिला ले, ये सब कुछ। लेवरेज में हमें कौन सा बिजनेस ज़्यादा रिस्की है, कौन सा बिजनेस कम रिस्की है, ये सब कैलकुलेशन करना है। चौथा कैपिटल बजटिंग में हम ये कह रहे हैं कि अगर हम किसी प्रोजेक्ट में पैसा लगाते हैं तो हमें किस प्रोजेक्ट में पैसा लगाना चाहिए जहाँ से ज़्यादा पैसा मिलेगा, ठीक है। आगे और एक चैप्टर जिसका नाम है डिविडेंड डिसीजन। सर ये डिविडेंड डिसीजन क्या है? बेटे एक बात बताओ, सोच समझ के बोलना। मान लो दो कंपनी है, ए और बी, आराम से सोच के बोलो। प्रॉफिट, इसने प्रॉफिट कमाया एक लाख रुपए और कंपनी बी ने भी प्रॉफिट कमाया एक लाख रुपए, दोनों ने एक एक लाख रुपए प्रॉफिट कमाए। एक बात बताओ, डिविडेंड नाम सुना है? हाँ सर सुना है डिविडेंड नाम, जो शेयर होल्डर को बांटा जाता है, ठीक है। तो एक बात बताओ, कंपनी ए ने प्रॉफिट कितना कमाया? एक लाख। क्या जितना कमाते हैं उतना डिविडेंड बांट सकते हैं? मान लो बांट सकते हैं, पर फिर भी यार थोड़ा बहुत तो कंपनी के पास रिजर्व रखना चाहिए। पर सुनो, कंपनी ए का जो मैनेजमेंट है वो ये बोल रहा है कि सर जी प्रॉफिट कितना कमाए? एक लाख, तो डिविडेंड भी कितना बांट दो? एक लाख रुपए, पूरा का बांट, पूरा की पूरा बांट दो, शेयर होल्डर खुश तो हम खुश। कौन बोल रहा है? कंपनी ए। कंपनी ए का ये कहना कि कुछ मत बचाओ, एक लाख कमाए एक लाख रुपए बांट दीजिए। कंपनी बी बोलती एक लाख रुपए कमा रहे हो तो भाई थोड़ा बचा कर रखो, अल्टीमेटली जो पैसा बचा रहे हो ना वो शेयर होल्डर का ही बच रहा है, सिर्फ पचास हजार रुपए ही डिविडेंड दीजिए, पचास हजार रुपये बचा लीजिए, बाद में काम आएगा। कौन सी कंपनी अच्छी है, कंपनी ए या कंपनी बी? कंपनी ए कितना कमा रही है? एक लाख, कितना डिविडेंड बांट रही है? एक लाख। कंपनी बी कितना कमा रही है? एक लाख, पर डिविडेंड कितना बांटा जा रहा है? सिर्फ पचास हजार। सर अच्छा छोड़ो, कौन सी कंपनी के शेयर खरीदोगे?
सर कंपनी ए का ही खरीदेंगे। बताओ, हमें तो एक लाख रुपए मिल रहा ना, कंपनी क्या कर रही है हमको मतलब नहीं। बेटे आपको सिर्फ और सिर्फ प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन नहीं, सिर्फ प्रॉफिट नहीं देखना, इसके अलावा भी सोचो ना, एक लाख में से पचास हजार बचाया, पचास हजार आपका ही पैसा हो सकता कल को, तो सर उस हिसाब से कंपनी भी अच्छी ग्रोथ है उसमें, कंपनी में तो अभी के भी डिविडेंड मिल जाएगा। It means ये बताओ बचाना अच्छा है कि नहीं? हाँ सर बचाना अच्छा है, कंपनी भी अच्छा, ठीक है। अब सुनना ध्यान से, और एक कंपनी है सी, कितना कमा रही है? एक लाख। बोलो बचाना अच्छा है कि नहीं? है ना, तो ये बोलते ठीक है पूरा बचा लेंगे, डिविडेंड ही नहीं देते। अब बताओ कौन सी कंपनी अच्छी? सर बी ही। बेटे सी आप बोल रहे हैं ना बचाना अच्छा, तो पूरा की पूरा बचा लिया। नहीं सर नहीं, कंपनी ए भी अच्छी नहीं है, बी सी भी अच्छी नहीं है, बच, कुछ बचाओ। ये कुछ बचाओ का मतलब क्या है? क्या आप कहीं भी, भी सोच के बताना, डिविडेंड देने या ना देने से शेयर की प्राइस पर फर्क पड़ता है। मान लो आज मैं डिविडेंड दे रहा हूं पचास हजार रुपये, मेरे शेयर का प्राइस है दस रुपये, अगर मैं डिविडेंड ज़्यादा दूंगा तो उस शेयर के प्राइस पे फर्क पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा? क्या डिविडेंड देने से कंपनी की रेपुटेशन बन जाती है मार्केट में? ये सब कुछ समझना पड़ेगा और हमें ये डिसाइड करना पड़ेगा कि आखिर आप सीएस बनोगे ना तो डायरेक्टर तो आपसे पूछेंगे कि बताइए सीएस साहब कितना डिविडेंड देना है। हाँ, और बड़ा मुश्किल क्वेश्चन है, डिविडेंड कितना देना है। बेटे यही सब कुछ पढ़ना है और उस चैप्टर का नाम क्या है? Dividend decision. मैं आप इस चैप्टर में आपको ये समझाऊंगा कि डिविडेंड देना है, मैं नहीं, यहाँ बड़े-बड़े लोग आएंगे, वॉल्टर, गॉर्डन, बहुत सारे लोग, वो आपको समझाएंगे कि डिविडेंड देना नहीं देना बहुत सारे फैक्टर्स पर डिपेंड करता है। मजा आएगा चैप्टर पढ़ने में। ठीक है सर, और इसके बाद आगे चलें चैप्टर नंबर सिक्स, और इसका नाम है working capital management. Working capital management, sir इसमें क्या है बेटे इसको भी समझ लो। सपोज मुझे बिजनेस करना है, ओके, बिजनेस करता हूँ, अगर मैं, मैं बिजनेस करता हूँ, बिजनेस स्टार्ट करने का सोच रहा हूँ, तो बिजनेस के लिए मुझे बिल्डिंग चाहिए, चलो रेंट पे ले लेंगे, फर्नीचर तो लगेगा, एसी लगेगा, तो ये जो इन्वेस्टमेंट कर रहा हूँ वो लॉन्ग टर्म के लिए कर रहा हूँ मैं, लॉन्ग टर्म। पर इसके अलावा भी तो मेरे बिजनेस में मुझे स्टॉक लगेगा, स्टॉक तो चाहिए। क्या मुझे उधार भी माल बेचना पड़ेगा? यस, आपको हो सकता है कि नगद तो डेटर्स भी खड़े हो जाएंगे। It means आपको लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के अलावा शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट पे भी तो खर्चा करना पड़ेगा, आपको स्टॉक खरीदना पड़ेगा। कितना पैसा, कितना स्टॉक खरीदे, ज़्यादा खरीदे कम खरीदे।
सवाल ये है ना, क्या दो साल का एक साथ खरीद के रख ले? दो साल का अगर एक साथ खरीद के रख लेते हैं तो प्रॉब्लम है। पैसा क्यों ब्लॉक कर रहे हो, दो साल का क्यों खरीद के रख रहे हो भाई? अच्छा तो ठीक है, थोड़ा सा स्टॉक खरीदो, थोड़ा सा खरीदते हो कस्टमर आएंगे, कुछ और पूछेंगे, गुड्स नहीं होगा तो हो सकता है हमारा लॉस हो जाए। It means आखिर मुझे स्टॉक कितना रखना पड़ेगा ये भी तो डिसाइड करना पड़ेगा। क्या हमारी दुकान में कैश भी होना चाहिए? हाँ कैश तो होना चाहिए। अगर कैश नहीं हुआ, हमने पूरा के पूरा पैसा एसी वगैरह बिल्डिंग विल्डिंग में लगा लिया, पैसे ही नहीं है, कल को कुछ कंटिजेंसी होता तो उसके लिए तो पैसे चाहिए। डेटर्स में वो लोग उधार ले जाएंगे, उधार ले जाएंगे और कहेंगे अगली बार पैसे लेना, तो वहां भी तो आपका पैसा जाएगा, पैसा ही तो गया, अल्टीमेटली स्टॉक गया तो पैसा भी गया। सवाल ये है कि आखिर इन चीज़ों में हम पैसा लगाएंगे, जिसको बोला जाता है वर्किंग कैपिटल। तो वर्किंग कैपिटल में कितना पैसा लगाना चाहिए, ये सब कुछ हम लोगों को सोचना पड़ेगा, समझना पड़ेगा। अगर मुझे किस बिजनेस स्टार्ट करना तो दो जगह पैसा लगाना पड़ेगा, एक तो लॉन्ग टर्म में पैसा लगाना पड़ेगा और दूसरा शॉर्ट टर्म में पैसा लगाना पड़ेगा, और वो दोनों ही चीज़ मुझे अच्छे से समझनी पड़ेगी। तो यहाँ जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट है इसके लिए मुझे जो पढ़ना है वो पढ़ना है कैपिटल बजटिंग। लेकिन जहाँ बात आती है शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए, तो मुझे जो चैप्टर पढ़ना पड़ेगा वो पढ़ना पड़ेगा वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट। ठीक है सर, और भी बताइए बेटे, अभी नहीं बता सकता। Chapter number seven, security analysis. Sir ये क्या होता है सिक्योरिटी एनालिसिस? बेटे सिक्योरिटी का मतलब क्या होता है? शेयर्स। और शेयर्स जब हम खरीदते हैं, शेयर्स खरीदते हैं तो शेयर खरीदते तो कोई भी उठाकर खरीद लेंगे, ऐसे नहीं होता है, हमें बहुत सारी चीज़ें देखनी पड़ती है। सर इसका मतलब, इसका मतलब ये है कि बहुत सारी चीज़ें, शेयर, एक बात बताऊं आपको, किसी कंपनी के शेयर खरीदना, किसी भी कंपनी के शेयर खरीदना है तो आखिर आप ऐसी कौन-कौन सी चीज़ें देखते हो और फिर डिसाइड करते हो कि हमको शेयर खरीदना है। बहुत सारी चीज़ें। सर हम उस कंपनी का बैलेंस शीट देखेंगे, बिल्कुल उस कंपनी का बैलेंस शीट के अलावा और क्या देखोगे बेटे? सर हम उस कंपनी का बैलेंस शीट के अलावा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट देखेंगे, उस कंपनी का कैश फ्लो देखेंगे। बेकार की बातें अगर मैं सीधी सीधी बात बोलूं तो बेटे सुनो मेरी बात ठीक से समझना, मैं जो बोलने जा रहा हूं सुनो। यहाँ ना कंपनी के एक ग्राफ बना रहा हूँ, आराम से सुनोगे बात समझ में। एक ग्राफ बना रहा हूँ, इधर क्या लिखा रहा है? इधर लिखा है प्राइस और इधर क्या है डेज। प्राइस यहाँ पचास हो सकता है, यहाँ सौ हो सकता है, यहाँ एक सौ पचास हो सकता है, डेज में वन हो सकता है, टू हो सकता है, थ्री हो सकता है। अब सुनना, शेयर का प्राइस एक ग्राफ लंबा सा, ये ऐसे कंटिन्यू ही ऐसे कंपनी ग्राफ ऐसे गया किसी कंपनी के शेयर का प्राइस बड़ा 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 बड़ा, फिर धीरे से क्या हो गया कम, फिर थोड़ा सा बड़ा बड़ा, फिर धीरे से क्या हो गया कम, फिर बढ़ा और फिर धीरे क्या हो गया कम। ये और आज आप यहाँ खड़े हो, एक बात बताओ सोच के कि ये पास्ट का है। पास्ट में होता क्या, पास्ट में होता क्या, कंपनी का शेयर का प्राइस बढ़ता है और फिर कम होता है, फिर बढ़ता है, फिर कम होता है, थोड़ा सा कम होता है, फिर बढ़ता है, फिर थोड़ा सा कम होता है। यहाँ तक बस पास्ट का आपको पता लग गया। और अभी कहाँ हो आप, अभी आज जो हो आप यहाँ हो, यहाँ सोच के बताना कि आगे क्या होने वाला है शेयर का प्राइस, आगे क्या होने वाला है। अभी बेटे अभी थोड़ा सा घूम चुका है, ये ग्राफ घूम गया, आगे क्या होना सर, आगे बढ़ने वाला है, बिल्कुल बढ़ने वाला है। जब आपको पता है तो खरीद लो ना भाई, यहाँ वाकई बढ़ा, फिर धीरे से डाउन हो गया, जैसे यहाँ घूमा तो यहाँ क्या कर दीजिए, सेल कर दीजिए, फिर घूमा, फिर यहाँ क्या कर लीजिए, बाय कर लीजिए, जैसे ही घूमेगा। तो it means क्या आप प्रॉफिट कमा कर निकल जाओगे? यस, सस्ते में खरीदा आपने, इस पॉइंट पे खरीदा और इस पॉइंट पे बेच दिया, सस्ते में खरीदा महंगे में बेचता, सस्ते में खरीदा महंगे में बेचता, बात खत्म। कौन सी कंपनी, कौन सा बैलेंस शीट देखा आपने, आपने प्रॉफिट कमाया कि नहीं कमाया? कमाया। क्या आपने बैलेंस शीट देखा? नहीं। प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट नहीं, कुछ भी नहीं। सर और समझाओ इस पे, बेटे समझना है, रुक जाओ अभी। सिक्योरिटी एनालिसिस में मैं डिटेल में समझाऊंगा कि बैलेंस शीट देखे बिना, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट देखे बिना, कैश फ्लो, तो भी आप डिसाइड कर सकते हो सिर्फ ये ग्राफ देख के कि शेयर का प्राइस बढ़ने वाला है कि कम होने वाला है। और ये सब डिटेल में कहाँ पढ़ना आपको, सिक्योरिटी एनालिसिस में पढ़ना है। तो मैं यहाँ बहुत सारी बातें नहीं कर सकता क्योंकि टाइम कम है। आज तो सिर्फ ओवरव्यू दे रहा हूँ, जब डिटेल हम जब चैप्टर के अंदर जाएंगे ना तब सारी बातें करेंगे। और एक चैप्टर है और उस चैप्टर का नाम है पोर्टफोलियो मैनेजमेंट। सर ये पोर्टफोलियो मैं पोर्टफोलियो समझते हो? छोड़ो नहीं भी समझते हो, मैं एक, एक बात बोलता हूँ। एक पर्सन है राम, और राम ने क्या किया है, उसके पास एक लाख रुपए थे, तो उसने ना सोचा यार सारा के सारा पैसा रिलायंस कंपनी में लगा दो, बात खत्म, पूरा पैसा रिलायंस में लगा दिया। एक पर्सन है श्याम, जिसने बोला नहीं भाई पूरा पैसा रिलायंस में नहीं, थोड़ा पैसा दस हज़ार रुपये रिलायंस, उसके पास भी एक लाख रुपए, दस हज़ार रुपये रिलायंस में, दस हज़ार रुपये अंबुजा सीमेंट एक कंपनी है, दस हज़ार रुपये स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, ये भी एक कंपनी है। कुछ पैसे बैंक में, कुछ पैसे का गोल्ड खरीद लिया, कुछ पैसे की ज़मीन खरीद ली। इट मीन्स दोनों ने एक एक लाख रुपए खर्च किया, पर एक ने सारा की सारा पैसा रिलायंस में और एक ने थोड़ा थोड़ा पैसा। बताओ किसका फंड मैनेजमेंट ज़्यादा अच्छा है, राम का जिसने एक ही जगह सारा पैसा लगाया, या फिर श्याम का? सर श्याम का। हो सकता है रिलायंस अंबानी भाग गए तो भाग तो कोई भी सकता, माल्या भाग गया तो अंबानी भी तो भाग सकता, हमको थोड़ी नहीं पता था। पर यहाँ हर कोई नहीं भाग सकता। तो श्याम का फंड मैनेज, श्याम ने पोर्टफोलियो बनाया, पोर्टफोलियो अलग अलग जगह पैसा लगाना, और श्याम ने एक ही जगह। तो सर और क्या है, बस ये हो गया कि पोर्टफोलियो मैनेजमेंट? नहीं बेटे नहीं, बहुत डिटेल है, और ये सब कहाँ पढ़ना आपको, पोर्टफोलियो मैनेजमेंट में। तो बस इतने ही सब्जेक्ट है CS EXECUTIVE में, सॉरी चैप्टर्स है, और ये आठ चैप्टर साठ नंबर, एक थ्योरी वाला चैप्टर है बेसिक फर्स्ट वाला चैप्टर, उसको मैंने इग्नोर कर दिया, वो तो मैं जब ये चैप्टर्स करवाऊंगा ना तो इसी के साथ साथ वो थ्योरी लिखवा दूंगा आपको। तो ये आठ चैप्टर्स हैं और ये आठ चैप्टर्स हमको पढ़ना है, साठ नंबर का है, और ख़ास बात है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है। अब सवाल ये है कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जो है आपका, अगर आप स्टडी मटेरियल वगैरह देखोगे मॉड्यूल, उसमें तो डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन दिए हुए हैं, तो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन वो मैं करूंगा। मैं सीए फाइनल में ऑलरेडी पढ़ा रहा हूँ, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन हम स्कैनर वगैरह से करेंगे, और मैं यहाँ बहुत सारे एमसीक्यूज आपको करवाऊंगा। अब सवाल ये है कि सर ठीक है एमसीक्यूज, अच्छा खासा आपको नॉलेज चाहिए, आपको कैलकुलेटर चलाना आना चाहिए, और मैं आपको कैलकुलेटर चलाना सिखाऊंगा। कुछ लोगों को, जो बच्चे जो मेरा लेक्चर सुन रहे हैं उनकी गलतफहमी हो गई होगी कि हमको तो आता सर कैलकुलेटर, बेटे नहीं आता, सीए फाइनल वाले बच्चों को नहीं आता तो आपको कैसे आएगा। तो वो मेरी जिम्मेदारी है, कैलकुलेटर मुझे चाहिए, चाहिए हर क्लास में कैलकुलेटर चाहिए, पहली क्लास से कैलकुलेटर चाहिए। तो आज तो ओवरव्यू था ये, तो हम लोगों को मेन फोकस साठ नंबर पे करना है, और एफएम बहुत ही अच्छी, बहुत ही अच्छी, नया चैप्टर, मज़ा भी आएगा, पढ़ने में भी मज़ा आएगा। तो अगली क्लास से स्टार्ट करेंगे, और अगली क्लास से हम cost of capital chapter start करेंगे, कॉस्ट ऑफ कैपिटल, ठीक है। Thank you, thank you very much.